नमस्कार। इस अध्याय में हम जानेंगे हिंदी भाषा, उद्भव और विकास। इस प्रकरण को पांच भागों में विभाजित किया गया है। पहले प्रकरण में हम जानेंगे हिंदी भाषा और भाषा परिवारों को। विश्व में बहुत सारे भाषा परिवार हैं और उनमें हिंदी का किस प्रकार से स्थान है उसका अध्ययन करेंगे। दूसरे प्रकरण में हिंदी की उपभाषाएं और बोलियों का अध्ययन करेंगे। तीसरे प्रकरण में हिंदी का नामकरण, हिंदी के क्षेत्र और भाषा के विभिन्न रूपों का अध्ययन करेंगे। चौथे प्रकरण में हिंदी के संवैधानिक प्रावधान यानी कि भारतीय संविधान के द्वारा हिंदी के लिए जो प्रावधान किए गए हैं और जो अनुसूची निर्धारित की गई है उस पर बात करेंगे। पांचवें प्रकरण में हिंदी से संबंधित दिवस और संस्थाओं का अध्ययन करेंगे। विश्व में बहुत सारे ऐसे देश हैं जिनमें हिंदी का अध्ययन अध्यापन किया जाता है, साथ ही बोली भी जाती है, तो उन सब का हम अध्ययन करेंगे। तो आइए हम प्रकरण पहले को पढ़ते हैं और इसमें हिंदी भाषा और भाषा परिवार का अध्ययन करते हैं। इस प्रकरण के तहत जो मुख्य बिंदु रहेंगे वो रहेंगे भाषा किसे कहते हैं, भाषाओं के परिवार कौन-कौन से हैं, भारत में कौन-कौन से परिवार की भाषाएं बोली जाती है और हिंदी भाषा की उत्पत्ति और उसका विकास किस प्रकार से हुआ। मनुष्य कभी खुशी में होता है तो कभी उसे चिंता सताती है, कभी उसे क्रोध आता है और कभी दुख की अभिव्यक्ति भी करना चाहता है। ये जो मनुष्य अभिव्यक्ति करना चाहता है, यही वो जो माध्यम है वो भाषा होती है। भाषा वह साधन है जिसके द्वारा मनुष्य बोलकर, सुनकर, लिखकर व पढ़कर अपने मन के भावों या विचारों का आदान प्रदान करता है। यानी कि विचारों के आदान प्रदान का जो माध्यम है वह भाषा कहलाती है। भाषा के रूप, भाषा के कौन-कौन से प्रकार हैं उनका हम अध्ययन करेंगे। तो इसमें आप देख रहे हैं सर्वप्रथम चित्रों को, और पहला चित्र जो दिख रहा है आपके सम्मुख उसमें एक व्यक्ति है और चार व्यक्ति उनके सामने बैठे हैं। व्यक्ति निर्देश दे रहे हैं या कोई बात कह रहे हैं। तो भाषा का एक रूप मौखिक भी होता है, यानी कि हम अपने विचारों की अभिव्यक्ति या विचारों का आदान प्रदान मौखिक रूप से बोलकर कर सकते हैं। दूसरे में एक महिला एक पत्र का वाचन कर रही है, यानी कि उसमें कुछ लिखा हुआ है और वो भावों को समझ रही है। भाषा का रूप लिखित भी होता है। इसके साथ साथ हम आपको ये भी बताना चाहते हैं कि सांकेतिक भाषा भी होती है और संकेतों के दोनों रूप होते हैं।
संकेत मौखिक भी होते हैं और लिखित भी होते हैं। जैसा कि आप सब कहीं ना कहीं रास्तों पे जा रहे होंगे या कोई ऐसी संस्थाएँ होगी, उनसे पहले या उनके बाद में कोई चिन्ह बने हुए होते हैं, तो वो सांकेतिक भाषा होती है और कई बार हम इशारों के माध्यम से भी कुछ संकेत करते हैं। तो मूल रूप से भाषा के दो प्रकार होते हैं, मौखिक और लिखित। अब हम बात करते हैं भाषा परिवारों की। दुनिया में कुल बोली जाने वाली भाषाओं की संख्या 6809 है और इनमें से 90 फीसदी भाषाओं को बोलने वालों की संख्या एक लाख से भी कम है। कहा यह जाता है कि करीब 3000 भाषाएँ ऐसी हैं जिनको ज़्यादातर लोग बोलते हैं और तीन चार हजार ऐसी भाषाएँ हैं जिनको बहुत कम लोग बोलते हैं। संचार के माध्यमों में जो वृद्धि हुई है, इसके साथ ही कई ऐसी छोटी-छोटी भाषाएँ थी जो बिल्कुल लुप्त होती जा रही है। इन सारी भाषाओं को संसार में तेरह भाषा परिवारों में बांटा गया है और अब हम इन तेरह परिवारों का अध्ययन करेंगे। विश्व में जो तेरह भाषा परिवार हैं वो इस प्रकार से हैं: चीनी, सेमेटिक, हेमेटिक, आग्नेय, यूराल अल्टाइक, बांटू, अमेरिकी, काकेशस, सूडानी, बुशमैन, जापानी कोरियाई, द्रविड़ और भारोपीय। ये तेरह परिवार ऐसे हैं जो कि पूरे विश्व में फैले हुए हैं और जो भाषाएँ बोली जाती है वो कहीं ना कहीं इन्हीं परिवारों का हिस्सा है। आप इस ग्राफ में देख रहे हैं कि किसी को बोलने वालों की संख्या ज़्यादा है और किसी को कम। हमारी जो भाषा हिंदी है वह भारोपीय परिवार का हिस्सा है और आप देख रहे हैं कि Indo European यानी कि भारोपीय परिवार विश्व में ऐसा परिवार है जो उसकी सबसे ज़्यादा बोली जाती है। यहाँ पर आप देखिए कि 45 प्रतिशत लोग इसी परिवार के हिस्से हैं। जो विश्व में तेरह भाषा परिवार है उनमें से भारत में चार परिवारों की भाषाएँ बोली जाती है। तिहत्तर फीसदी लोग भारोपीय परिवार की भाषाओं को बोलते हैं, पच्चीस फीसदी लोग द्रविड़ परिवार की भाषाओं को बोलते हैं, एक दशमलव तीन फीसदी लोग आस्ट्रिक परिवार की भाषाओं को बोलते हैं और जीरो दशमलव सात फीसदी लोग चीनी तिब्बती परिवार की भाषाओं को बोलते हैं। इस प्रकार से भारोपीय, द्रविड़, आस्ट्रिक और चीनी तिब्बती ये चार भाषा परिवार हैं जिनकी भाषाएँ भारत में बोली जाती है। द्रविड़ परिवार, इस भाषा परिवार की भाषाएँ भारत के दक्षिण राज्यों में बोली जाती है और आप यहाँ पर देख रहे हैं कि जैसे तेलुगु, कन्नड़, तमिल और मलयालम यह वह भाषाएँ हैं जो कि द्रविड़ परिवार की भाषाएँ हैं। इसके अलावा कोडाकू, तोडा और कोटा ऐसी छोटी छोटी भाषाएँ भी द्रविड़ परिवार की भारत में बोली जाती है। आस्ट्रिक परिवार। आस्ट्रिक परिवार की मानखेर शाखा में सात तथा मुंडा शाखा में अट्ठावन, कुल मिलाकर पैंसठ मातृभाषाएँ हैं। ये दूर दराज के जनजाति क्षेत्रों में बोली जाती है, जैसे बंगाल के कुछ क्षेत्र में, बिहार उड़ीसा की सीमाओं पर, मद्रास की उत्तरी पूर्वी पहाड़ियों पर और अंडमान निकोबार के कुछ क्षेत्रों में इस परिवार की भाषाएँ बोली जाती है। तिब्बत चीनी भाषा परिवार। तिब्बत चीनी परिवार की भाषाएँ लद्दाख से लेकर असम से पूर्व तक उत्तंग हिमानी शिखरों, घने जंगलों और घाटियों में दूर दूर तक फैली हुई है। इसकी जो मातृभाषा है या छोटी छोटी जो बोलियां हैं उनकी संख्याएं 226 तक मानी जाती है। और अब बात करते हैं हम भारोपीय परिवार की। क्योंकि हिंदी भाषा भारोपीय परिवार का हिस्सा है और भारोपीय परिवार की जो भाषाएँ हैं उनको बोलने वालों की संख्या विश्व में सबसे ज़्यादा है। आप देख रहे होंगे कि ये यूरोप और एशिया का पूरा क्षेत्र जिसमें कि जो भाषाएँ बोली जाती हैं वो अधिकांश भारोपीय परिवार की है। इस परिवार की जो प्रमुख भाषाएँ हैं उनमें फारसी, ग्रीक, लैटिन, अंग्रेजी, रूसी, जर्मन, पुर्तगाली, ईरानी और भारतीय आर्य भाषाएँ हैं। भारतीय आर्य भाषाओं के अंतर्गत संस्कृत, पाली, प्राकृत, अपभ्रंश, हिंदी और बंगाली ऐसी भाषाएँ भारोपीय परिवार का हिस्सा है। प्रसिद्ध भाषाविद ग्रियर्सन के अनुसार भारत में भाषाओं की संख्या एक सौ उन्यासी और बोलियों की संख्या पाँच सौ चौवालीस है। सरकारी आंकड़ों के अनुसार देश में कुल भाषाओं की संख्या 418 है, जिनमें 407 जीवित भाषाएँ हैं, जबकि 11 लुप्त हो चुकी है। भाषाएँ नई बनती हैं और भाषाएँ मृत भी होती है। धीरे धीरे जैसे जैसे मानव संस्कृति और मानव सभ्यताओं का निर्माण होता है, ठीक वैसे ही भाषाओं का ज़िंदा होना और लुप्त होना चलता रहता है। भारत की जो संविधान की आठवीं अनुसूची है उसमें 22 भाषाओं को मान्यता दी गई है। भारोपीय परिवार भारतीय भाषाओं में सबसे महत्वपूर्ण भाषा परिवार है। देश की प्रमुख भाषाएँ जैसे हिंदी, बंगाली, मराठी, गुजराती, पंजाबी, सिंधी, असमी, उड़िया, कश्मीरी, उर्दू, मैथिली और संस्कृत, ये सारी इसी परिवार में शामिल है।
भारोपीय परिवार की शाखाएं। जो भारोपीय परिवार है वह भारत और यूरोप तथा इसके आसपास के क्षेत्रों में फैला हुआ है और इनका जो मूल स्थान है कि ये कहाँ के रहने वाले थे या किस प्रकार से बोलते थे, तो इसमें बहुत विवाद है। लेकिन ये माना जाता है कि ये यूरोप और एशिया का सीमा का स्थल है जहाँ पर ये भाषा बोली जाती है। तो जो भारोपीय परिवार है उसकी दो शाखाएं हैं, एक है केंतुम और दूसरा है सतम। जो केंतुम है इसमें ग्रीक, जर्मनिक, इटैलिक, केल्टिक ये भाषाएं शामिल की गई है और दूसरा है सतम। सतम में हम भारत और ईरान की भाषाएं, साथ ही अल्बानिया, अर्मानिया यहाँ की भाषाओं को लेते हैं। तो जो हिंदी भाषा है वो जाहिर तौर पे भारोपीय परिवार के सतम शाखा का हिस्सा है। तो हम आगे अध्ययन करते हैं सतम का। सतम की तीन शाखाएं हैं, ईरानी भाषा परिवार, दरद भाषा परिवार और भारतीय आर्य भाषा परिवार। जो ईरानी भाषा परिवार है या ईरानी आर्य शाखा जिसको कहते हैं, उसमें वो लोग हैं जो ईरान चले गए और ईरानी आर्य कहलाए और धीरे-धीरे इसमें फारसी, आधुनिक फारसी, अवेस्ता, पहलवी ये भाषाएं विकसित हुई। दरद भाषा परिवार है, ये कश्मीर और इसके आसपास के क्षेत्रों में फैला हुआ है और बाद में इसी शाखा से कश्मीरी, खिणी, चित्राली आदि भाषाओं का उद्भव हुआ। और तीसरा सतम की जो शाखा है वह है भारतीय आर्य भाषा परिवार। ये जो भारत की सीमा में आ गए वह धीरे-धीरे इसी परिवार का हिस्सा होते गए और भारत की जो आधुनिक भाषाएं हैं वो भी धीरे-धीरे इसी से ही विकसित हुई। भारतीय आर्य भाषा परिवार का हम अध्ययन करते हैं। जो भारतीय आर्य भाषा परिवार है और इसमें जो काल है उनको तीन भागों में विभक्त किया गया है। पहला है प्राचीन भारतीय आर्य भाषा। यह काल 1500 ईसा पूर्व से लेकर 500 ईसा पूर्व तक निर्धारित किया गया है। दूसरा मध्यकालीन भारतीय आर्य भाषा काल, ये 500 ईसा पूर्व से 1000 ईस्वी तक निर्धारित किया गया। और तीसरा आधुनिक भारतीय आर्य भाषा काल, ये 1000 ईस्वी से आज तक चल रहा है। तो हम इनका एक एक करके अध्ययन करेंगे। प्राचीन भारतीय आर्य भाषा परिवार, जैसा कि आप जानते हैं इसका जो समय सीमा है वो 1500 ईसा पूर्व से 500 ईसा पूर्व तक की है। प्राचीन भारतीय आर्य भाषा परिवार को दो भागों में विभक्त किया गया है, वैदिक संस्कृत और लौकिक संस्कृत।
अब हम वैदिक संस्कृत की मूल बातों को जानेंगे। वैदिक संस्कृत का काल 1500 ईसा पूर्व से 1000 ईसा पूर्व तक माना गया है। मूल रूप से वेदों की रचना जिस भाषा में हुई उसे वैदिक संस्कृत कहा जाता है। संस्कृत का प्राचीनतम रूप संसार की जो पहली कृति है ऋग्वेद में प्राप्त होता है। इसके अतिरिक्त ब्राह्मण ग्रंथों की, वैदिक संहिताओं, अरण्यक और उपनिषदों की रचना वैदिक संस्कृत में हुई है। हालाँकि इन सब की भाषाओं में पर्याप्त अंतर माना जाता है, लेकिन मूल रूप से ये माना जाता है कि जो भाषा वेदों से संबंधित है वह वैदिक भाषा है और उसका नाम वैदिकी भी कहते हैं और उसे वैदिक संस्कृत भी कहते हैं। प्राचीन भारतीय आर्य भाषा काल में दूसरा है लौकिक संस्कृत, जिसका जो समय है वो 1000 ईसा पूर्व से 500 ईसा पूर्व तक है। पाणिनि और कात्यायन ने संस्कृत भाषा के स्वरूप का संस्कार किया, यानी कि उसे व्याकरणबद्ध किया। पाणिनि के नियमीकरण के बाद संस्कृत वैदिक संस्कृत से काफी भिन्न हो गई और उसे लौकिक या क्लासिकल संस्कृत कहा गया। पुराण, रामायण, महाभारत, नाटक, व्याकरण आदि जो लौकिक ग्रंथ है वो इसी संस्कृत में लिखे गए, जिन्हें लौकिक संस्कृत कहा जाता है। वाल्मीकि, व्यास, अश्वघोष, भास, कालिदास, माघ, इन सब की रचनाएँ भी लौकिक संस्कृत के अंतर्गत भी आती है। साहित्य के अतिरिक्त संस्कृत का उपयोग दर्शन के ग्रंथों में भी किया गया है। ये लोक से संबंधित होने के कारण इसे लौकिक संस्कृत कहा गया। मध्यकालीन आर्य भाषाओं का जो काल है उसकी समय सीमा 500 ईसा पूर्व से 1000 ईस्वी तक मानी गई है और इसको तीन भागों में बांटा गया है, पाली, प्राकृत और अपभ्रंश। वैसे इनको पाली की जगह प्रथम प्राकृत, प्राकृत को द्वितीय प्राकृत और अपभ्रंश को तृतीय प्राकृत भी कहा जाता है। पहली प्राकृत के रूप में हम पाली का अध्ययन कर रहे हैं और पाली भाषा का जो समय सीमा है वह 500 ईसा पूर्व से 1 ईस्वी तक मानी जाती है। संस्कृत कालीन बोलचाल की भाषा विकसित होते होते या यूँ कहें कि सरल होते होते 500 ईसा पूर्व के बाद काफी बदल गई, जिसे पाली भाषा नाम दिया गया। इसे सबसे पुरानी प्राकृत और भारत की प्रथम देश भाषा कहा जाता है। मगध प्रांत में उत्पन्न होने के कारण श्रीलंका के लोग इसे मागधी भी कहते हैं। बौद्ध ग्रंथों की पाली भाषा में बोलचाल की भाषा का शिष्ट और मानक रूप प्राप्त होता है। इस काल में आते आते क्षेत्रीय बोलियों की संख्या तीन से बढ़कर चार हो गई और ये पश्चिमोत्तरीय, मध्य देशीय, पूर्वी और दक्षिणी थी। बौद्ध भाषा के जितने भी ग्रंथ हैं वह मुख्य रूप से पाली भाषा में ही लिखे गए। प्राकृत एक ईस्वी से 500 ईस्वी तक। पहली ईस्वी तक आते आते ये बोलचाल की भाषा और परिवर्तित हुई तथा इसको प्राकृत की संज्ञा दी गई। सामान्य मतानुसार जो भाषा असंस्कृत थी और बोलचाल की आम भाषा थी तथा सहज ही बोली समझी जाती थी, संभवतः प्राकृत कहलाती है। इस भाषा में क्षेत्रीय बोलियों की संख्या कई है। जो भाषा विज्ञानी हैं उन्होंने इसके पाँच भेद स्वीकार किए हैं। शौरसेनी, सूरसेन और मथुरा के आसपास जो मध्य देश की भाषा जिस पर संस्कृत का प्रभाव पड़ा उसे शौरसेनी प्राकृत कहा गया। पैशाची ये सिंध क्षेत्र की है। महाराष्ट्री जो विदर्भ और महाराष्ट्र में बोली जाती, मागधी मगध प्रदेश में और अर्धमागधी ये कौशल प्रदेश की भाषा जिसका जैन साहित्य में बहुत प्रयोग हुआ। अपभ्रंश 500 ईस्वी से 1000 ईस्वी तक। भाषा वैज्ञानिक दृष्टि से अपभ्रंश भारतीय आर्य भाषा के मध्यकाल की अंतिम अवस्था है, जो प्राकृत और आधुनिक भाषाओं के बीच की स्थिति है। कुछ दिनों बाद प्राकृत में भी परिवर्तन हो गया। लिखित प्राकृत का विकास रुक गया, परंतु कथित प्राकृत विकसित अर्थात परिवर्तित होती गई। लिखित प्राकृत के आचार्यों ने इसी विकासपूर्ण भाषा का उल्लेख अपभ्रंश नाम से किया। इन आचार्यों के अनुसार अपभ्रंश शब्द का अर्थ बिगड़ी हुई भाषा था। इसको इसके अतिरिक्त द्वितीय देश भाषा, ग्रामीण भाषा, देशी भाषा, अवहंस, अवहत, अवहट्ट, अवहट, ओहार आदि नामों से भी जाना जाता है। प्राकृत भाषाओं की तरह अपभ्रंश के परिनिष्ठित रूप का विकास भी मध्य देश में ही हुआ। विभिन्न प्राकृतों से ही इन क्षेत्रीय अपभ्रंशों का विकास हुआ। अपभ्रंश और आधुनिक हिंदी के बीच की कड़ी के रूप में भाषा का एक और रूप प्राप्त होता है, जिस विद, जिसे विद्वानों का एक वर्ग अवहट्ट कहता है। वहीं अधिकांश विद्वान इसे अपभ्रंश ही मानते हैं। अवहट्ट नाम स्पष्ट रूप से विद्यापति की रचना कीर्तिलता में आता है और उन्होंने अपनी पंक्तियों में देसील भाषा यानी कि देसी कथन और अवहट्ट को एक ही माना है। अवहट्ट को अपभ्रंश से भिन्न मानने वाले विद्वान इसे हिंदी का ही पूर्व रूप मानते हैं। स्पष्टतः अवहट्ट को हिंदी और अपभ्रंश को जोड़ने वाली कड़ी के रूप में स्वीकार किया जाता है।
विभिन्न प्राकृतों से विकसित अपभ्रंश के सात भेद स्वीकार किए जाते हैं और इन्हीं से ही आधुनिक जो भारतीय आर्य भाषाएँ हैं उनका जन्म हुआ है। वो सात रूप ये हैं: शौरसेनी, पैशाची, ब्राचड़, टक, महाराष्ट्री, मागधी और अर्धमागधी। शौरसेनी से जो आधुनिक भाषाएँ विकसित हुई वो पश्चिमी हिंदी, राजस्थानी, पहाड़ी और गुजराती। पैशाची से लहंदा, ब्राचड़ से सिंधी, टक से पंजाबी, महाराष्ट्री से मराठी, मागधी से बिहारी, बांग्ला, उड़िया व असमिया, अर्धमागधी से पूर्वी हिंदी। इस प्रकार से इन अपभ्रंशों से ये भारतीय आधुनिक भाषाएँ विकसित हुई। हिंदी भाषा का विकास शौरसेनी, मागधी और अर्धमागधी इन तीनों रूपों से हुआ। मूल रूप से हिंदी भाषा का विकास शौरसेनी अपभ्रंश से माना जाता है। आधुनिक भारतीय आर्य भाषा काल जो कि 1000 ईस्वी से आज तक माना जाता है और हिंदी एवं अन्य आधुनिक जो भाषाएँ हैं उनका हम अध्ययन करेंगे। 1100 ईस्वी तक आते आते अपभ्रंश का काल समाप्त हो गया और आधुनिक भारतीय भाषाओं का युग आरंभ हुआ। जैसा कि आप जानते हैं, हिंदी भाषा का विकास अपभ्रंश के शौरसेनी, मागधी और अर्धमागधी रूपों से हुआ। हिंदी भाषा का उद्भव और विकास। हिंदी भाषा मूल रूप से शौरसेनी अपभ्रंश की पश्चिमी हिंदी, राजस्थानी और पहाड़ी से, मागधी अपभ्रंश के बिहारी और अर्धमागधी के पूर्वी हिंदी से मिलकर बनी है। आप इस वृत्त में देख रहे होंगे कि किस प्रकार से हिंदी का निर्माण हुआ है और जो आधुनिक भाषाएँ हैं वो हिंदी के कितने करीब है और कितनी उससे दूर है। जैसे पूर्वी हिंदी आपको दिख रही है, उसके बाद में पश्चिमी राजस्थानी, पश्चिमी हिंदी, पहाड़ी, पंजाबी, गुजराती, ये धीरे धीरे कितनी करीब है और फिर लहंदा, सिंधी, मराठी, उड़िया, बांग्ला, बिहारी और असमिया मिलती है। इस अध्याय में आपने जाना हिंदी की उत्पत्ति एवं विकास के बारे में, कैसे संस्कृत थी, संस्कृत के दो रूप वैदिक संस्कृत और लौकिक संस्कृत थे और इनकी जो समय सीमा थी वो 1500 ईसा पूर्व से 500 ईसा पूर्व। इनसे फिर पाली विकसित हुई जो कि 500 ईसा पूर्व से एक ईस्वी तक चली। फिर प्राकृत एक ईस्वी से 500 ईस्वी तक, उसके बाद में अपभ्रंश जो कि 500 ईस्वी से 1000 ईस्वी तक चली और फिर हिंदी का निर्माण हुआ जो 1000 ईस्वी से आज तक चल रहा है।
अगले प्रकरण में हम हिंदी का उद्भव और विकास की आगे की सीरीज को पढ़ेंगे और उसमें हिंदी की उपभाषाएं कौन सी है और हिंदी की बोलियां कौन सी है, उनका अध्ययन करेंगे। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।